हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम Parag Parikh flexi cap fund को रिव्यू करेंगे, क्योंकि बहुत सारे फ्रेंड्स ऐसे कमेंट करके पूछ रहे थे कि आप जो लास्ट मैंने जो वीडियो बनाया था कि best mutual fund for 2023, उसमें पराग पारिख फंड्स को मैंने ऐड किया था। तो उसमें भी क्या है कि थोड़ा बहुत कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम, जैसे लोग बोल रहे हैं कि बहुत सारा ए यू एम साइज हो गया, अभी return ठीक नहीं है, तो हमें उसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बहुत सारे इन्फ्लुएंसर भी इसे बता रहे हैं कि बहुत ही अच्छा फंड से नेक्स्ट आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। कोई कोई बोल रहे हैं कि उसमें ए यू एम साइज ज़्यादा हो गया, पास्ट वन ईयर का return अच्छा नहीं है, तो वो हमें एक्सक्लूड कर देना चाहिए, इन्वेस्टमेंट करना नहीं चाहिए। तो ऐसे ब्ला ब्ला बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कंप्लीटली डेटा के साथ एनालिसिस करेंगे एंड फाइनली हम जानेंगे इसमें इन्वेस्टमेंट करना सही होगा या नहीं होगा। So friends, without any late, let's come to my screen, I will show you all the details. So friends, आप मेरे स्क्रीन पे भी देख रहे हैं Parag Parikh flexi cap fund direct plan growth. मैंने इस फंड को मनी कंट्रोल डॉट कॉम में ओपन किया है। मनी कंट्रोल डॉट कॉम बहुत ही एक अच्छा वेबसाइट है, आप अगर शायद जानते होंगे, अगर आप जानते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आप खुद जाके यहाँ पे every stocks, every mutual fund, every funds को आप एनालाइज कर सकते हो। डिटेल्स एकदम करेक्ट डाटा यहाँ पे प्रेजेंटेशन के थ्रू दिखाया जाता है, बहुत सारा डाटा अवेलेबल होता है, आपको बस जानना चाहिए कि कहाँ पे क्या सर्च करें। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने money control dot com open किया है। इस फंड्स के बारे में अगर आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूँ तो यहाँ पे फंड साइज आप देख रहे होंगे 27,712 करोड़ जैसा है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बोला था कि इस फंड में ना अभी ए यू एम साइज ज़्यादा है। इसका मतलब क्या है कि लोग सोचते हैं कि इतना सा-, सारा जो पैसा हो जाएगा तो फंड्स मैनेजर को मैनेज कर पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। फ्रेंड्स, हमें क्या है, हमें देखना है कि भाई return क्या देगा, अभी कितना पैसा मैनेज करेगा नहीं करेगा वो फंड्स मैनेजर देखेगा। आप अभी इंडियन मार्केट में देख रहे हो इतना 27,000 करोड़ बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर आप यूएस मार्केट में जाओगे तो यहाँ पे वहाँ पे आपको बिलियंस में मिलेगा, बिलियन डॉलर में मिलेगा, 30,000 करोड़, 45,000 करोड़, 1 लाख करोड़, ऐसे इन्वेस्टमेंट अमाउंट पड़ा हुआ है म्यूचुअल फंड, ईटीएफ वगैरह में। तो आप इतना मत सोचिए कि यहाँ पे एयूएम साइज क्या है, कितना होना चाहिए, ये सब चक्कर में मत पड़िए। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक्सपेंसेस 0.76%, ये तो कॉमन चीज़ है जो आपको मैंने यहाँ पे दिखाया। अभी चलिए ना थोड़ा डाटा को एनालिसिस करते हैं। देखिए, इस फंड में जो बेहतरीन चीज़ है ना, जो खासियत है इस फंड में, ये इक्विटी एक्सपोजर में 68% जैसा रखता है, सॉरी 78% जैसा रखता है। बट इसमें जो मेन चीज़ है, यहाँ पे जो क्रीम वाला पॉइंट है, वो है आपका जो आपका इक्विटी, जो फॉरेन इक्विटी यानी यूएस स्टॉक मार्केट में 18% जैसा इन्वेस्टमेंट करके रखा है। आप यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, ये जो है यहाँ पे कैटेगरी आप देखो, ये पर्टिकुलर मेरे स्क्रीन पे आप देखो, मैं यहाँ पे हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ। Let me draw one line. <clears throat> आप देखो ये जो, ये जो लाइन है यहाँ पे देखो, ये आपका 71.93 investment domestic equity which has 58.87 is large cap stock, 3.42 in mid cap stock, 8.3.9% in small cap stock, sorry 8.39% small cap stocks. और ये बहुत ही कॉन्सेंट्रेट पोर्टफोलियो है। देखिए, जैसे आप दूसरा कुछ म्यूचुअल, म्यूचुअल फंड में देखोगे वहाँ पे आपको 50-60 स्टॉक्स मिलेगा, बट यहाँ पे ना आपको 20-25 के अंदर स्टॉक्स आपको देखने को मिलेगा। चलिए थोड़ा देखते हैं डिटेल्स में।
कैसे काम करता है ये। तो यहाँ पे आप देखो इस फंड्स का मैं return बाद में आता हूँ। अब देखो डेटा एनालिसिस के साथ इक्विटी होल्डिंग 71.93%, ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो 72% है। बट यहाँ पे देखो फॉरेन इक्विटी आज के डेट में जो होल्डिंग है 16.49% एंड टोटल हो गया आपका कितना 88.42% आपका हो गया जो इन्वेस्टमेंट है। बाकी जो अमाउंट कहाँ है, यानी 100% से 88% जब आप डिडक्ट कर दोगे, बाकी जो 11 पॉइंट समथिंग या 12% जैसा वो कैश होल्डिंग में रखा गया है, अदर्स में इन्वेस्टमेंट, डेप्ट में इन्वेस्टमेंट हो चुका है, तो ऐसा कुछ हुआ होगा। बट I hope कि ये कैश में रखा हुआ है, इसका भी डाटा मैं आपको दिखाऊंगा। अभी देखिए नंबर ऑफ स्टॉक, जैसे मैंने आपको बोला था कि बाकी Mutual Fund में 30, 40, 50 ऐसे स्टॉक्स रहता है, 30 तो रहता नहीं है, बहुत ही कम। यहाँ पे देखो ओनली 29 स्टॉक्स को यहाँ पे चूज किया गया है और लार्ज कैप में मैक्सिमम 58% और मिड कैप में 3% और स्मॉल कैप में 8% जैसा इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। यानी रिस्क यहाँ पे अगर देखूँ तो लार्ज कैप में थोड़ा कम है और मिड कैप स्मॉल कैप में थोड़ा सा ज़्यादा है, इसलिए परसेंटेज भी यहाँ पे बहुत ही कम है। थोड़ा अल्फा कमाने के लिए ये सब किया हुआ है। अदर्स यहाँ पे 17% जैसा है, क्योंकि फ्लेक्सी कैप में होता क्या है फ्रेंड्स, पहले ना मल्टी कैप था, फ्लेक्सी कैप हुआ कर, हुआ नहीं करता था। तो सभी जब रूल्स बनाए कि मल्टी कैप में एक लिमिटेशन लगा दिया कि आपको इतना परसेंट मैंडेटरी लार्ज कैप में, इतना परसेंट मिड कैप में, ये सब फिक्स दे दिया। तो इसके बाद फ्लेक्सी कैप फंड आया, तो उसमें क्या है कि फंड्स मैनेजर के पास अवेलेबल है बहुत सारे ऑप्शंस, वो अपने पैसा को कहीं पे भी चाहे इन्वेस्टमेंट कर सकता है। बस उसमें एक लिमिट है कि आप इतना परसेंट मिनिमम आप इन्वेस्टमेंट करोगे इक्विटी में, बाकी जो पैसा है आप कैश रखो क्या करो वो कुछ मतलब नहीं है। और यहाँ पे आपको कितने परसेंट आपको मिड कैप, कितना परसेंट स्मॉल कैप, ये सब कोई रूल्स नहीं है यहाँ पे। इसलिए बहुत ही अच्छे से Mutual Fund मैनेजर के ऊपर डिपेंड करता है वो अपने पैसे को कैसे यहाँ पे एनालाइज करता है और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करता है, इन्वेस्टमेंट करता है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देखो मेन चीज जो फॉरेन इक्विटी, इसके बारे में बोल रहा था। देखो फॉरेन इक्विटी मतलब US stock market, mainly US stock market में ही इन्वेस्टेड है। अभी देखो आप कहीं पे भी किसी Mutual Fund में जाओगे ना, आपको आज के डेट में बहुत ही कम ऐसे Mutual Fund मिलेगा जहां पे फॉरेन इक्विटी में एक्सपोजर है। अभी फॉरेन इक्विटी ग्लोबल मार्केट है, अभी ग्लोबल मार्केट में अगर आप जियोग्राफिकली एक्सपोज हो जाओगे, जियोग्राफिकली अगर आपका पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन हो जाता है तो बहुत ही अच्छा है। थोड़ा सा रिस्क है क्योंकि हमें यूएस स्टॉक मार्केट के बारे में पता नहीं होता है क्या होगा, कैसे चलता है क्या नहीं, बट यहाँ पे ये लोग रिसर्च करके कौन सा स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हैं ये डिटेल्स यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा। तो थोड़ा सा हमें डाइवर्सिफिकेशन भी मिल जाता है ग्लोबल इक्विटी में। तो होगा क्या, मान लीजिए अभी इंडिया में रिसेशन आने वाला है, इंडिया में नोटबंदी जैसा चक्कर आ गया, प्रॉब्लम आ गया, तो यहाँ पे स्टॉक मार्केट डाउन हो जाता है। बट उसी समय आप देखोगे फॉरेन इक्विटी जो ग्लोबल मार्केट वो तो डाउन नहीं होगा, वो चलेगा, वो भी हो सकता है एक्सपोनेंशियल आपको जो बहुत ही एडवांटेजेस भी होगा और आपको ज़्यादा अच्छा return भी देगा। तो इसलिए ये एक बहुत ही अच्छा डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है। और फर्स्ट टाइम इंडिया में ऐसा एक ही फंड है जो फर्स्ट टाइम इक्विटी एक्सपोजर देता है फॉरेन इक्विटी में। उसके बाद बहुत सारे आए हैं बट इतने अच्छे से कोई मैनेज किया नहीं है मेरे हिसाब से। तो फ्रेंड्स चलिए जानते हैं कि इसका जो न्यूज़ है कि लोग क्यों इसमें मना कर रहे हैं कि अभी इक्विटी एक्सपोजर नहीं है ज़्यादा, मतलब फॉरेन इक्विटी में इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है, सेबी ने कैप लगा दिया। देखिए ये सब कुछ नहीं, ये सब प्रॉब्लम हुआ था। अभी मैं आपको एक रिपोर्ट दिखाता हूँ आपको। अब देखो यहाँ पे ये आप देख रहे हो, ये आपका फाइनेंशियल एक्सप्रेस डॉट कॉम का मैंने एक आर्टिकल लिया है कि exposure of foreign stock latest fact sheet. तो ये नवंबर का ये आप देख सकते हो, नवंबर 12 का डाटा मैंने यहाँ पे दिया है। तो आप यहाँ पे चलो मैं आपको एक न्यूज़ दिखाता हूँ यहाँ पे, देन आपको कंप्लीट आइडिया मिल जाएगा। यहाँ पे आप देखो अल्फा, यहाँ पे देखो अल्फाबेट में 5.1%, माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन में 5.3%, मेटा में आपका 1.7%, अमेजन में 3.96%। मैं आपको थोड़ा सा ड्रॉ करके भी दिखा देता हूँ। आप देखो ये जो पर्टिकुलर न्यूज़ है, आप ये वाली न्यूज़ को देखो तो आप यहाँ पे समझ पाओगे कि थोड़ा वीडियो पॉज करके आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा एग्जैक्टली अभी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है या नहीं किया हुआ है। तो आप अभी देखो एक चीज़, यहाँ पे एक रिपोर्ट आया था, इट इज़, देखो मैं आपको और एक बार टूल्स में क्लिक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये जो न्यूज़ आप देख रहे हो ना, यही न्यूज़ सबसे सबका प्रॉब्लम में आया था। अभी आप देखो, it is important to note that there is as of February 2, 2022, all new investment in foreign security were temporarily halted by SEBI. क्योंकि सेबी ने एक लिमिट दिया हुआ था क्योंकि देखो आप क्या करोगे, आप मान लीजिए आप पैसा उठा लिया कस्टमर से, अभी सारे पैसे आप तो म्यूचुअल फंड हाउस चला रहे हो ना, आपके पास जितने पैसा आएंगे अगर आप सारे अपने हिसाब से इन्वेस्टमेंट कर दोगे बाहर तो इंडियन मार्केट को फायदा क्या है, इंडियन कंपनी को फायदा क्या होगा। तो इसलिए सेबी ने यहाँ पे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो सेबी जो उसका बॉडी है वो एक लिमिट दिया था कि आप इतने पैसा ना एक साल में इन्वेस्टमेंट कर पाओगे, उसके बाद और नहीं, उसके बाद आप नेक्स्ट ईयर में इन्वेस्टमेंट करोगे। तो इसी हिसाब से क्या किया गया है, तो 2022 फरवरी 2 में एक कैप लगा दिया था, रोक लगा दिया था। उसके बाद फिर से आप देखोगे जून 17 2022 को सेबी अलाउड ही कर दिया कि भाई आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देखो February without exceeding the foreign investment cap as on February 1, यानी फरवरी 1 तक जो फॉरेन इक्विटी का जो एक्सपोजर होना चाहिए था उसका लिमिट क्रॉस कर गया था, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा return दे रहा था, इसलिए लोग इसमें भर भर के इन्वेस्टमेंट कर रहे थे। आप देख रहे हो 5 साल में कितना ये साइज हो गया, बाकी फंड में जाओगे तो 8-9 हज़ार करोड़ भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इसी न्यूज़ के लिए ये प्रॉब्लम में आया था लोगों को, मतलब लोग सोच रहे थे कि अभी इसमें return नहीं आएगा और ये सब प्रॉब्लम दिया था। चलिए चलिए अब थोड़ा देखते हैं कि इसका एनालिसिस करते हैं कि डाटा में सच में ये return कमा रहा है कि नहीं कमा रहा है। तो अगर आप देखोगे ना लास्ट एक साल का return, यहाँ पे देखो 2.08% एसआईपी में return दिया है, फिक्स डिपॉजिट से भी कम दिया। आप बोलोगे एक साल में इतना कम return दिया है तो कैसा क्यों हुआ ऐसा। अब सोचो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। अब देखो यहाँ पे मैं इक्विटी होल्डिंग में जाता हूँ, ये देखिए यहाँ पे जो देखो कंप्लीट होल्डिंग में अगर मैं क्लिक करता हूँ ना तो आप देखो यहाँ पे कितने स्टॉक्स है, जैसे आपको बोला था मैंने 29 स्टॉक्स है। अभी यहाँ पे देखो जो फॉरेन इक्विटीज है, जैसे आपका माइक्रोसॉफ्ट हो गया, देखिए माइक्रोसॉफ्ट हो गया, ये नेगेटिव में जा रहा है, अल्फाबेट यानी गूगल नेगेटिव में जा रहा है, डाउन दिख रहा है, ये जो एरो मार्क देख रहे हो ये डाउन में चल रहा है। अभी हीरो मोटोकॉर्प, अमेजन डॉट कॉम, ये सब देखो, ये जो बड़े बड़े कंपनी है ना, ये जो 18% इन्वेस्टमेंट किया हुआ है ये अभी डाउन हो रहा है। डाउन क्यों हो रहा है, जैसे ओरेकल हो गया, यहाँ पे देखो अभी आपको पता होगा यूएस स्टॉक मार्केट, अगर आपके पास आइडिया नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ, यूएस स्टॉक मार्केट में ना अभी बहुत सारा करेक्शन हो गया है, क्योंकि वो बहुत मैच्योर्ड मार्केट है, इंडिया से बहुत काफ़ी गुना ज़्यादा बड़ा मार्केट है स्टॉक मार्केट। तो वहाँ पे बहुत सारा करेक्शन आया है। जैसे मैं अमेजन का ही बात ले लेता हूँ। अब देखो अमेजन का शेयर प्राइस मैं आपको दिखा रहा हूँ लास्ट वन ईयर का डाटा। अब देखो यहाँ पे कितना हुआ करता था, 180 डॉलर हुआ करता था एक साल पहले। अभी देखो कितना है, 92, यानी कितना परसेंट, 48% करेक्शन हुआ है। तो आप सोच रहे हो कितना नेगेटिव में क्यों नहीं जाएगा। आप सोचो 2019-20 में इसमें कोई इन्वेस्टमेंट किया है, मान लीजिए 2000 रुपये आपने इन्वेस्टमेंट किया था, अभी एक साल बाद आज के डेट में आप देख रहे हो कि ये 50% करेक्शन हो चुका है। तो उस समय अगर किसी ने ये स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किया होगा, ऑब्वियसली आज के डेट में आपको लॉस देखने को मिलेगा। बट इसका मतलब क्या हम इन्वेस्टमेंट छोड़ दें? नहीं फ्रेंड्स, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए जितने जो 5-6 स्टॉक्स है ना, यहाँ पे जो अमेजन हो गया, फेसबुक हो गया, ये सारे ना बहुत ही अच्छे से करेक्शन हुआ है। अब देखो यहाँ पे मैं गूगल में सर्च करता हूँ फेसबुक, फेसबुक शेयर प्राइस। देखो आप देखो यहाँ पे मैं 1 ईयर का डाटा लेता हूँ। अब देखो कितना परसेंट करेक्शन हुआ है, 67%। तो आपको नहीं लगता अभी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे डाउन हुआ है। अगर आप इसी समय इसमें इन्वेस्टमेंट करते हो, नेक्स्ट आने वाले 5-10 साल में ना ये कहाँ जाएगा आपको इमेजिन नहीं है, क्योंकि ये जो बड़े बड़े कंपनी है ना, ये इसको लार्ज कैप कंपनी नहीं बोलते, ये मेगा कैप कंपनी है। माइक्रोसॉफ्ट जैसा, फेसबुक जैसा कंपनी वर्ल्ड को चलाते हैं। तो ये स्टॉक अगर करेक्शन हुआ है, इसका मतलब है लोग इसमें फेथ कर रहे हैं और उसका कंपनी का पॉलिसी चेंज हो रहा है, तो आगे जाके ये बहुत ही अच्छा परफॉर्म करेगा, आपको अच्छा एक वैल्यूएशन return देगा, वैल्यूएबल return देगा। तो यहाँ पे एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। क्योंकि अब देखो आप डायरेक्टली अगर यूएस स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने जाओगे आज के डेट में इतना भी आसान नहीं है। हाँ, INDmoney है, वेस्ट जैसा एप्लीकेशन है, उसके रिगार्डिंग में एक वीडियो आने वाला है, तो आप जरूर देखना। बट मैं बता दूं, आप वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको ऐसे अमाउंट भी चाहिए, बहुत सारा क्राइटेरिया भी है। तो आप एक नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर 2-4 हज़ार रुपये जहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो और वहाँ पे आपको एक फॉरेन इक्विटी मिल रहा है इन्वेस्टमेंट में, तो इससे अच्छा चीज़ और क्या हो सकता है। और मैं आपको दिखाया क्यों यहाँ पे return माइनस में जा रहा है। तो जितने यूएस स्टॉक मार्केट था ये बहुत ही डाउन हुआ है, बहुत ही करेक्शन हुआ है। तो यहाँ पे भी बाइंग अपॉर्चुनिटी, आप किसी से भी पूछिएगा ना, जब स्टॉक मार्केट नीचे जाता है वो बाइंग अपॉर्चुनिटी होता है, आप उस समय एग्जिट करना नहीं चाहिए, आप बाइंग करो जितना हो सके और लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि mutual fund investment is long term investment. आप 5 साल, 10 साल, 15 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करोगे तो जाके आपको return मिलेगा। चलिए थोड़ा फंड के पास जाते हैं, अब देखते हैं कि इसको थोड़ा सा क्यों मैं इतना प्रीफर कर रहा हूँ इस फंड को इन्वेस्टमेंट करने के लिए। अब देखो मैं यहाँ पे स्टॉक को दिखाया, अभी आप एनालाइज करते हैं कि रिस्क रेशियो क्या है। आप यहाँ पे देख रहे हो चारों जो पॉइंट है, यहाँ पे मैं आपको शो करवा देता हूँ, ये जो चारों पॉइंट है आपका, अब देखो ये जो चारों पॉइंट, ये चारों पॉइंट लो वोलाटाइल, बीटा देखो लो वोलाटाइल, शार्प रेशियो, सभी चीज ग्रीन में है। अभी एक एक चीज को अगर मैं बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, आप इतना ही सोचिए जो स्टैंडर्ड डेविएशन होता है। अभी मार्केट का जो बाकी जो फ्लेक्सी कैप फंड है उसका जो कैटेगरी एवरेज है दैट इज 19.65, उससे कम है 16.94, बहुत ही अच्छा है। अभी बीटा क्या है, बीटा मतलब मान लीजिए ये जितना return कमा के दिया है पास्ट में उसके लिए बाकी फंड से कितना रिस्क लिया है और जितना रिस्क लिया है उसी हिसाब से क्या वो जनरेट किया है। तो इससे इसलिए पता लग रहा है कि ये बहुत ही अच्छा, उससे भी अच्छा return कमा के दिया है, इसलिए यहाँ पे बीटा लो वोलाटाइल है। और शार्प रेशियो क्या है? शार्प रेशियो फ्रेंड्स आप अगर यहाँ पे कंप्लीटली जाओगे तो आपको आइडिया मिल जाएगा क्या है ये चीज़। मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, शार्प रेशियो यहाँ पे आपको एक दिखाता है कि एक, एक मैथमेटिकल टर्म है। यहाँ पे आप देखो कितना रिस्क लिया है, जितना मतलब आप सोचो कि सौ रुपये इन्वेस्टमेंट किया है, अभी एक सौ एक रुपये यानी वन रुपये प्रॉफिट लिया, अभी वो वन रुपये प्रॉफिट कमाने के लिए कितना रिस्क लिया है उसी को बोलते हैं शार्प रेशियो। अभी यहाँ पे टेन ईयर रेशियो, यहाँ पे जेसन अल्फा, अल्फा मतलब जो बेंचमार्क को फॉलो करता है। मान लीजिए निफ्टी फाइव हंड्रेड बेंचमार्क को फॉलो करता है, अभी बेंचमार्क दे रहा है पाँच परसेंट return, ये अगर पाँच पॉइंट वन भी देता है ना तो पॉइंट वन परसेंट आपको प्रॉफिट दिया, इसका मतलब है अल्फा यहाँ पे कमा के दे रहा है, यानी बेंचमार्क से अगर ज़्यादा कमा के देता है दैट इज अल्फा. तो ये सभी पैराफोनी आप देखोगे यहाँ पे ना तो सारे ग्रीन में देखोगे आप, कहीं पे भी आप नेगेटिव नहीं देखोगे। तो इसलिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं लोगों को बोलता हूँ, और मेरा जो लास्ट वीडियो था आप चाहो तो आप देख सकते हो, उसका लिंक मैं इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वो भी मेरा जो फेवरेट है फ्लेक्सी कैप फंड में ये पराग पारिख है, नो डाउट बाकी सारे फंड्स भी है, उसके रिगार्डिंग एक वीडियो आने वाला है। बट ये फंड के बारे में अगर मैं बोलूँ, जितना मैंने यहाँ पे एनालिसिस किया, जो भी आपको न्यूज़ दिखाया, आई होप कि आप आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि मैं इसे इन्वेस्टमेंट खुद भी कर रहा हूँ और आपको बोल रहा हूँ। क्यों देखिए ये इतना सारा शार्प रेशियो, बीटा हो गया, स्टैंडर्ड डेविएशन हो गया, जो रिस्क एनालिसिस करते हैं ना, ये सारे चीज़ ग्रीन पॉजिटिव में है और यूएस स्टॉक मार्केट भी करेक्शन में है। तो यहाँ पे अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी अच्छे से रहेगा। और इंडिया स्टॉक मार्केट थोड़ा सा भी हाई वैल्यूएबल है, बट अभी आप देख रहे हो लास्ट दस पाँच दिन से वो भी करेक्शन हो रहा है। तो अभी आप इन्वेस्टमेंट करते जाओ, अभी एक साल दो साल तीन साल इन्वेस्टमेंट करते जाओ, ऐसा नहीं कि आप एक साल इन्वेस्टमेंट कर दिए अब देखोगे मेरा तो return नेगेटिव में आ रहा है। तो आप return कमाने के लिए अभी एक दो साल मत देखो, इन्वेस्टमेंट मिनिमम आप लॉन्ग टर्म के लिए Mutual Fund पाँच साल सात साल के लिए आके आइए इन्वेस्टमेंट कीजिए, तब जाके आपको एक अच्छा return देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स ये था डिटेल्स जो parag parikh flexi cap funds के बारे में मैं आपको डेटा के साथ एनालिसिस करके दिखाया। आई होप कि आप वीडियो से एक आइडिया मिल गया होगा कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट आगे कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, आप इसको कंसिडर करोगे या नहीं करोगे। सो मेरा काम था आपको दिखाना कि डेटा के साथ कि एक्चुअली ये क्या है, कैसे काम कर रहा है, आगे क्या होने वाला है। एक प्रेडिक्शन भी लगाया कि आगे ये return देगा कि नहीं देगा और इस समय इन्वेस्टमेंट करना सही या नहीं, तो सब एवरीथिंग मैंने आपको यहाँ पे दिखाया। आई होप आपको इस वीडियो से एक आइडिया मिल गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है friends please subscribe my channel and like करना मत भूलिएगा एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि अब जब भी मैं ऐसे ही कुछ न्यू वीडियो लेके आता हूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.